सो है गाइस, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। सो jkbopee की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, जो भी आप में से ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो session 2023 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं डिफरेंट कोर्सेज़ के लिए, तो उनके लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आपके APPLICATION FORMS कब निकलेंगे, आपके जो टेंटेटिव ENTRANCE DATE हैं वो यहाँ पर उसके बारे में भी हम बात करेंगे एंड आपका रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा। सो, सबसे पहले यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो आपके जो कोर्सेज हैं, उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म आप कब फिल कर सकते हो और रजिस्ट्रेशन आप कब कर सकते हो एंड उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म्स की लास्ट डेट क्या होगी, यानी रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट क्या होगी। Then यहाँ पर आपका जो ENTRANCE TEST है वो कब होगा। लेकिन जो ये डेट्स हैं ये टेंटेटिव हैं, ये चेंज भी हो सकते हैं एंड आपका जो रिजल्ट वो कब डिक्लेयर होगा, ये सब कुछ टेंटेटिव हैं, लेकिन इसी के आसपास आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स रिलीज़ होंगे, इसी के आसपास आपका जो ENTRANCE TEST conduct किया जाएगा एंड इसी के आसपास आपका जो रिजल्ट वो डिक्लेयर किया जाएगा। सो ये डेट्स आपको अपने माइंड में रखने होंगे क्योंकि ये डेट्स इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे जो भी डिफरेंट कोर्सेज हैं जो jkbopee प्रोवाइड करता है, जो भी यहाँ पर आप में से ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो session 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। सबसे पहले बीएड कश्मीर, बीएड जम्मू की बात करें तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म्स आपके 10 मार्च रिलीज़ होंगे एंड यहाँ पर आप देख सकते हो 31 मार्च लास्ट डेट होगी। उसके बाद ENTRANCE TEST आपका यहाँ पर 23 अप्रैल को कंडक्ट किया जाएगा, then with in 10 days आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। उसके बाद BE BTech engineering course, JKCET BE BTech engineering course की अगर हम बात करेंगे, इसमें यहाँ पर जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो 4 अप्रैल को रिलीज़ होंगे and twenty fourth April last date होगी एप्लीकेशन फॉर्म्स की। उसके बाद ट्वेंटी एट, अट्ठाईस मई को आपका जो ENTRANCE TEST conduct किया जाएगा, then 10 दिन के बाद आपका रिजल्ट रिलीज डिक्लेयर किया जाएगा jkbopee की तरफ से। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट कोर्स जो है BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology courses, इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म्स यहाँ पर आप देख सकते हो 29 मार्च को रिलीज होंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो last date of application forms यहाँ पर 18 अप्रैल को हैं। फिर आपका जो ENTRANCE TEST है वो जून में कंडक्ट किया जाएगा, फर्स्ट और second week of June, and result फिर आपका 10 दिन में डिक्लेयर किया जाएगा। उसके बाद पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के एप्लीकेशन फॉर्म्स 17 अप्रैल को रिलीज होंगे एंड 7 मई को इसका लास्ट डेट होगा। Then जो टेंटेटिव एग्जाम डेट है वो यहाँ पर आपसे बाद में बता दिया जाएगा एंड रिजल्ट भी फिर यहाँ पर उसी हिसाब से ये रिलीज़ करेंगे। उसके बाद tenth based diploma, paramedical diploma course जिसमें आपका F M P H W, M M P H W जैसे कोर्सेज हैं, इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो सेवनटीन्थ ऑफ मई को रिलीज़ होंगे and twenty fifth of June last date होगी। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो एग्जामिनेशन डेट यानी entrance date and result date वो आपको बाद में बता दिया जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, आपके पास twelfth based paramedical diploma courses हैं, जिसमें आपके बहुत सारे कोर्सेज हैं like medical assistant, lab assistant, D pharma जैसे कोर्सेज हैं, जीएनएम है, एएनएम है, जीएनएम लेटरल एंट्री है, मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन जो कि सिक्किम सोरा श्रीनगर में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 27 मई को आपके APPLICATION FORMS रिलीज़ होंगे। देन 11 जून के 11 जून आपका लास्ट डेट है APPLICATION FORMS का। उसके बाद जो आपका ENTRANCE होगा वो बाद में बता दिया जाएगा and result within ten days declare किया जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर एमएससी नर्सिंग का देख सकते हो, एमएससी टेक कोर्सेज का देख सकते हो, बी आर्किटेक्चर यहाँ पर आप देख सकते हो। और भी कुछ कोर्सेज हैं लाइक यहाँ पर आप देख सकते हो पीजीडीआरपी, उसके बाद बी फार्मा है, बी फार्मेसी यहाँ पर हैं, उसके बाद यहाँ पर MBBS, BDS, AYUSH, BPT, DDH, DDM जैसे कोर्सेज हैं। नीट जो कि यहाँ पर एनटीए पे एनटीए पे यहाँ पर सब कुछ मैटर करेगा कि आपको पता है सात मई एनटीए नीट कंडक्ट करेगा, उसके बाद JKBOPEE इसकी काउंसलिंग करता है। MD, MS, MDS, PGD इसके लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हो, डीएनबी कोर्सेज के लिए, एमडी, एमएस आयुर्वेदा के लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हो। सो, जो ये डेट्स हैं ये डेट्स टेंटेटिव डेट्स हैं, ये चेंज भी हो सकते हैं, लेकिन इन्हीं डेट्स के आसपास आपके APPLICATION FORMS रिलीज़ होंगे, इन्हीं डेट्स के आसपास आपका जो ENTRANCE TEST कंडक्ट किया जाएगा। So this was all about session 2023 regarding the release of APPLICATION FORMS and the conduct of entrance test.